नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पंद्रह नवंबर से Jharkhand में नई नई योजनाएं लाएगी Hemant सरकार। Jharkhand स्थापना दिवस यानी 15 नवंबर के मौके पर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन आपकी सरकार आपके द्वार अभियान तीन की शुरुआत करेगी। इसी दिन बड़े पैमाने पर योजनाओं के उद्घाटन और शिलान्यास की तैयारी भी चल रही है। बताया गया है कि इसी दिन अजीम प्रेमजी विश्वविद्यालय के साथ राज्य सरकार एमओयू करेगी। अजीम प्रेमजी विश्वविद्यालय एक ही कैंपस में तकनीकी शिक्षा से लेकर मेडिकल, बिजनेस आदि की सुविधा देगी। यह अपने आप में एक अलग तरह का विश्वविद्यालय होगा। 15 नवंबर को Ranchi स्मार्ट सिटी परिसर में अपोलो मल्टी सुपर स्पेशलिस्ट अस्पताल चेन्नई की आधारशिला रखी जाएगी, जहां पहले चरण में ओपीडी आरंभ होगी, बाद में 250 बेड का अस्पताल बनेगा। वहीं 15 नवंबर से शुरू होने वाली आपकी सरकार आपके द्वार अभियान के तीसरे चरण के तहत प्रत्येक पंचायत व प्रखंड में अभियान चलेगा, फिर जिला स्तरीय अभियान भी चलेगा। बताया गया है कि मुख्यमंत्री प्रत्येक जिला स्तरीय अभियान में खुद जाएंगे। 16 नवंबर से वह जिलों के अभियान में शामिल होंगे। इसकी तैयारी प्रशासनिक स्तर पर जोर शोर से चल रही है। Jharkhand women's Asian hockey championship की ट्रॉफी पहुंची गुमला। Jharkhand की राजधानी Ranchi में एशिया के छह देशों के बीच आयोजित Jharkhand women's Asian hockey championship की ट्रॉफी रविवार को गुमला पहुंची, जहां जिले के वरीय अधिकारी, खेल संघों के अधिकारी एवं खिलाड़ियों ने इसका जोरदार स्वागत किया। कार्यक्रम का आयोजन अल्बर्ट एक्का स्टेडियम में किया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में जिले के उपायुक्त कर्ण सत्यार्थी, पुलिस अधीक्षक हरिंदर सिंह एवं एसडीओ सदर रवि जैन मौजूद रहे। उपायुक्त ने ट्रॉफी का अनावरण करते हुए कहा है कि हॉकी हमारे देश की शान है। Jharkhand में हॉकी का एक महत्वपूर्ण स्थान है। इस तरह के आयोजन से न केवल हमारे राज्य में खेल का वातावरण तैयार होगा, बल्कि जिले के हॉकी खिलाड़ियों को भी प्रेरणा मिलेगी। उन्होंने उम्मीद जताई है कि एशियन गेम्स की तरह ही इस चैंपियनशिप में भी हमारी महिलाएं देश का नाम रोशन करेंगी। योगेंद्र ने 38 कंपनियों से जुटाए अंठावन करोड़। ईडी की पूछताछ में शराब कारोबारी योगेंद्र तिवारी ने शराब के खेल में शामिल सिंडिकेट की परी पोल खोल कर रख दी है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक शराब का कारोबार हासिल करने के लिए योगेंद्र तिवारी और उनके सिंडिकेट ने उन्नीस कंपनियों के खाते में अंठावन करोड़ रुपए जमा किए थे। जिन उन्नीस कंपनियों के खाते को पैसा जमा किया गया था, उनके खाते ज़्यादा तीन बैंकों Punjab National Bank, Jamtara, State Bank of India, Mahijam और पंजाब नेशनल बैंक dumka में थे। ईडी को मिले तथ्यों के मुताबिक ज़्यादातर रकम जून 2021 में कॉन्ट्रैक्ट हासिल करने वाली कंपनियों के खाते में ट्रांसफर की गई। योगेंद्र को सबसे ज़्यादा दस पॉइंट पाँच जीरो करोड़ रुपए कोलकाता के डालमिया ग्रुप ने 15 जून और 24 जून 2021 को भेजे हैं।
Ranchi में कांस्टेबल की मौत मामले में पत्नी पर हत्या का आरोप। Ranchi जिला पुलिस बल में पदस्थापित कांस्टेबल अभिषेक कुमार की मौत के मामले में हत्या की प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। हत्या का आरोप अभिषेक की पत्नी पर ही लगाया गया। इसको लेकर अभिषेक की मां ने उसकी पत्नी पर एफआईआर दर्ज कराई है। बता दें, Ranchi जिला बल में तैनात कांस्टेबल अभिषेक कुमार का पिछले सप्ताह संदेहास्पद परिस्थितियों में मौत हो गई थी, लेकिन अब अभिषेक की मां शोभा देवी का आरोप है कि अभिषेक की हत्या की गई है। इस संबंध में शोभा देवी ने अभिषेक की पत्नी अक्षरा देवी समेत अन्य के खिलाफ सुखदेव नगर थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई है। छात्रवृत्ति के लिए हेल्पलाइन जारी करेगी सरकार। राज्य सरकार कल्याण विभाग द्वारा दी जाने वाली छात्रवृत्ति के लिए हेल्पलाइन जारी करेगी। विद्यार्थियों को समय पर छात्रवृत्ति मिल सके तथा इसमें उन्हें किसी प्रकार की परेशानी न हो, इसके लिए यह प्रयास किया जा रहा है। बता दें, 15 नवंबर को राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर इस हेल्पलाइन सेवा की शुरुआत करेगी। कल्याण विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। राज्य स्थापना दिवस पर कई अन्य योजनाओं की लॉन्चिंग होगी तथा नीति लागू की जाएगी। इसमें राज्य कर्मियों के लिए तैयार प्रशिक्षण नीति भी शामिल है। इस नीति के तहत कर्मचारियों को निर्धारित अवधि में आवश्यक प्रशिक्षण प्राप्त करना होगा। इसी के आधार पर न केवल उनकी सेवा संपुष्टि होगी बल्कि प्रोन्नति भी प्राप्त होगी। अबुआ आवास योजना के लिए अलग से गठित होगी पीएमयू। Jharkhand में अबुआ आवास योजना की तैयारियां तेजी से चल रही है और इसके तहत तमाम घोषणाओं को पूरा करने के लिए राज्य सरकार ने पूरी ताकत झोंक दी है। योजना के तहत लोगों को आवास मुहैया कराने से लेकर कार्य संपादन तक की जिम्मेदारी अलग से तैयार प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग यूनिट पीएमयू के पास होगी। पीएमयू के जिम्मे लाभुकों के चयन से लेकर अनुबंध कर्मियों की नियुक्त तथा और सामाजिक अंकेक्षण तक की जिम्मेदारी होगी। योजना को मूर्त रूप देने के लिए पूरी टीम मकसद कर रही है। अभी तक की तैयारियों के अनुसार वर्ष 2026 तक 8 लाख आवासों का निर्माण किया जाना है। नए तीन कमरों के आवास का निर्माण दो लाख रुपए की लागत से किया जाएगा और यह राशि राज्य सरकार के माध्यम से लाभुकों को उपलब्ध होगी। अगले वर्ष का बजट तैयार करने में जुटी Hemant सरकार। राज्य सरकार अगले वित्तीय वर्ष 2024-25 के बजट की तैयारी में जुट गई है। वित्त विभाग ने आगामी बजट प्रस्ताव तैयार करने को लेकर सभी विभागों को आवश्यक दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। साथ ही सरकार की प्राथमिकताएं तय कर दी गई है, जिसके आधार पर ही बजट प्रस्ताव तैयार किया जाएगा। साथ ही विभागों से प्रस्ताव मिलने की समय सीमा भी तय कर दी गई है। चूँकि अगले वर्ष का बजट चुनावी बजट भी होगा, इसलिए बजट में जन कल्याण से जुड़ी योजनाओं पर अधिक फोकस किया जाएगा। वित्त विभाग ने अपने दिशा निर्देश में सीमित संसाधनों को ध्यान में रखते हुए राज्य के सतत एवं समावेशी विकास के लिए बजट तैयार करने को कहा है। साथ ही बजट प्रस्ताव के गठन में राज्य सरकार की प्राथमिकताओं को ध्यान में रखे जाने की आवश्यकता पर भी जोर दिया है।
शौर्य वीर बच्चों की दिखेगी प्रतिभा, केंद्र ने मांगे आवेदन। Jharkhand के स्कूली बच्चों को वीर गाथा पुरस्कार मिलेगा। इसके लिए केंद्र सरकार ने वीरता और साहसिक काम करने वाले बच्चों के आवेदन मांगे हैं। प्रखंड, जिला से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक ऐसे बच्चे चयनित होंगे और सम्मानित किए जाएंगे। जिला स्तर पर चार और राज्य स्तर पर आठ विजेताओं का चयन होगा। वहीं राष्ट्रीय स्तर पर राज्य भर में सौ बच्चे चयनित होंगे। उन्हें पुरस्कार के रूप में दस दस हजार रुपये भी दिए जाएंगे। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने जिलों को निर्देश दे दिए हैं। बता दें, वीर गाथा पुरस्कार का उद्देश्य सशस्त्र बलों की बहादुरी के कृत्यों को उजागर किया जाना है। साथ ही बच्चों के बीच देशभक्ति व नागरिक चेतना को जगाना है। इसके अलावा इन बहादुरों को सम्मानित करने के लिए कविताएं, पेंटिंग और निबंधन लेखन प्रस्तुत किए जाएंगे। स्कूल स्तर पर प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। नक्सलियों की साजिश नाकाम, दो आईईडी बरामद। पश्चिमी सिंहभूम जिले के टोटो थाना अंतर्गत ग्राम तुम्बा हाका के आसपास जंगली पहाड़ी क्षेत्र में पुलिस जवानों को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से नक्सलियों द्वारा बड़ी संख्या में आईईडी लगाए गए हैं। सुरक्षा बल के जवान लगातार इन आईईडी को बरामद कर विनष्ट कर रहे हैं। इसी क्रम में रविवार को भी सुरक्षा बलों ने पाँच पाँच किलो के दो आईईडी बरामद किए। सुरक्षा के दृष्टिकोण से उसी स्थान पर दोनों आईईडी को एसओपी का पालन करते हुए विनष्ट कर दिया गया है। बता दें कि प्रतिबंधित भाकपा माओवादी नक्सली संगठन के शीर्ष नेता मिसिर बेसरा, अनमोल मोछू, चमन कांडे, अजय महतो, सांगेन और आश्विन अपने दस्ता सदस्यों के साथ कोल्हान क्षेत्र में विध्वंसक गतिविधियों के लिए भ्रमणशील होने की सूचना पुलिस को मिली थी, जिसके बाद से चाईबासा पुलिस, कोबरा 209, 203, 205 बटालियन, Jharkhand जगुआर एवं सीआरपीएफ साठ, एक सौ चौरानवे, एक सौ सत्तावन, एक सौ चौहत्तर का एक संयुक्त अभियान दल गठित कर लगातार अभियान संचालित किया जा रहा है। Ranchi में विजयादशमी के दिन मुख्यमंत्री करेंगे रावण दहन। राजधानी Ranchi में विजयादशमी का उत्सव दुर्गा पूजा की तरह ही भव्य होता है। पंजाबी हिंदू समुदाय द्वारा हर साल Ranchi के मोराबादी मैदान में किया जाने वाला लंका दहन और रावण वध न केवल बुराई पर अच्छाई का प्रतीक है, बल्कि एक यह सांप्रदायिक सौहार्द का भी प्रतीक है। इस साल मोराबादी में सत्तर फीट का रावण, पैंसठ फीट का कुंभकर्ण और साठ फीट का मेघनाथ का पुतला बनाया जा रहा है। इन पुतलों के निर्माता मोहम्मद मुस्लिम हैं। बता दें, मोहम्मद मुस्लिम बिहार के गया जिले के रहने वाले हैं और इक्कीस साल से लगातार रावण, कुंभकर्ण और मेघनाथ के पुतले बना रहे हैं। समाज में लगातार कम हो रहे सामाजिक सौहार्द, प्रेम और भाईचारा के माहौल के बीच रावण का पुतला बनाने पर मोहम्मद मुस्लिम का कहना है कि सभी मिलकर काम करते हैं।
Ranchi में बिल्डर से मांगी गई 50 लाख की रंगदारी। राजधानी Ranchi के अरगोड़ा में रहने वाले एक बिल्डर से 50 लाख रुपए की रंगदारी मांगी गई है। रंगदारी की रकम नहीं देने पर बिल्डर को जान से मारने की धमकी भी दी गई है। मामले को लेकर बिल्डर ने अरगोड़ा थाना में एफआईआर दर्ज कराई है। बता दें, अपूर्वा आवास योजना प्राइवेट लिमिटेड के मैनेजिंग डायरेक्टर रामजी सिंह से फोन पर 50 लाख रुपए की रंगदारी मांगी गई। रंगदारी की रकम नहीं देने पर रामजी की हत्या करने की धमकी दी गई है। मामले को लेकर बिल्डर रामजी ने अरगोड़ा थाना में एफआईआर दर्ज कराई है। महिला एशिया हॉकी कप को लेकर एसएसपी की बैठक। महिला एशिया हॉकी कप के लिए सुरक्षा के बड़े इंतजाम किए गए हैं। सुरक्षा व्यवस्था के लिए एयरपोर्ट से लेकर होटल तक पुलिसकर्मियों को तैनात किया गया। सुरक्षा को लेकर Ranchi एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा ने कहा है कि जितने भी विदेशी खिलाड़ी आ रहे हैं उनकी सुरक्षा को लेकर Ranchi जिला प्रशासन तैयार है। उन्होंने कहा है कि दुर्गा पूजा के दौरान भारी भीड़ को देखते हुए खिलाड़ियों को सुरक्षा व्यवस्था उपलब्ध कराना एक चुनौती है, लेकिन कड़ी चुनौती के बीच खिलाड़ियों को पूरी सुरक्षा व्यवस्था उपलब्ध कराई जा रही है। Ranchi में आपत्तिजनक पोस्ट कर माहौल बिगाड़ने की कोशिश। Ranchi जिले में असामाजिक तत्वों द्वारा सोशल मीडिया पर आपत्तिजनक पोस्ट कर माहौल बिगाड़ने का प्रयास किया गया है, जिसके बाद एक समुदाय के द्वारा जमकर विरोध किया गया। मामले की सूचना पुलिस को भी दी गई, जिसके बाद पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। मामला Ranchi के बुढ़ू थाना क्षेत्र का है। जानकारी के मुताबिक बुड्ढू के सरकारी अस्पताल में कार्यरत एक युवक ने अपने सोशल मीडिया पर आपत्तिजनक पोस्ट की थी। युवक की पहचान मंगब सिंह मुंडा के रूप में हुई है। उसने अपने Facebook Page पर आपत्तिजनक लेखनी पोस्ट की थी, जिसके बाद क्षेत्र में तनावपूर्ण का माहौल बन गया। आनन फानन में कुछ समाज सेवी लोगों ने बुढ़ू थाना में इसकी सूचना दी, जिस पर पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है और मामले की छानबीन में जुट गई है। Ranchi पहुंची जापान की टीम। 27 अक्टूबर से Ranchi में आयोजित होने वाली वुमेन्स एशियन हॉकी चैंपियनशिप का हिस्सा बनने के लिए बिरसा मुंडा की धरती पर जापान की टीम पहुंच गई है। ढोल नगाड़े और झारखंडी नृत्य के साथ जापानी टीम का स्वागत किया गया। वहीं जापान की टीम भी मांदर की थाप पर थिरकते नजर आई। Jharkhand की धरती पर ढोल नगाड़ा और मांदर की थाप पर थिरकते एक खिलाड़ी टूर्नामेंट में शामिल होने के लिए Ranchi पहुंचे हैं। दरअसल Jharkhand की धरती खेल के लिहाज से इतिहास रचने जा रही है, जब एशिया की छह team Jharkhand women's hockey champion 2023 के खिताब के लिए आपस में मुकाबले करेंगी। Jharkhand में बदलेगा मौसम। Jharkhand में नवरात्र का उल्लास है। दुर्गा पूजा पंडालों में मां का दरबार सजा है। सतरंगी रोशनी से उत्सव की खुशियां देखते ही बन रही है। मां के मनोहारी रूप को देखने के लिए पूजा पंडालों में श्रद्धालुओं का सैलाब उमड़ रहा है। लोग सब परिवार मेले का आनंद ले रहे हैं। मौसम विभाग ने इस बीच दशहरा को लेकर विशेष मौसम पूर्वानुमान जारी किया है।
इस वेदर बुलेटिन की माने तो दुर्गा पूजा की नवमी यानी 23 अक्टूबर को Jharkhand में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं। मौसम शुष्क रहने की संभावना है। राजधानी Ranchi में दोपहर या शाम के समय आंशिक बादल छाए रह सकते हैं। विजयादशमी 24 अक्टूबर को Jharkhand के पूर्वी एवं निकटवर्ती मध्य भागों में कहीं-कहीं पर हल्के दर्ज की बारिश होने की संभावना है। राजधानी Ranchi में सामान्यतः आसमान में बादल छाए रह सकते हैं, हल्के दर्जे की बारिश हो सकती है। धन्यवाद।